नमस्कार दोस्तों, Yogesh Technical में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, आज का यह वीडियो मेरे उन सभी नए टेक्नीशियंस दोस्तों के लिए लेकर आया हूं जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रिले से संबंधित कई क्वेश्चन मेरे से पूछते रहते हैं। आज मैंने इस वीडियो में इस रिले से संबंधित सभी फॉल्ट फाइंडिंग एक ही वीडियो में समेटने की कोशिश की है और आप कैसे जान पाएंगे कि हमारी रिले अब ऊपर उठ चुकी है या नीचे गिर चुकी है, या फिर ये अपना काम ठीक प्रकार से कर रही है, या इसके ख़राब होने या सही होने का हम कैसे पता करें, या फिर इसके ख़राब होने से क्या-क्या फॉल्ट हमारे gas geyser में आएंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन के बटन को अवश्य प्रेस कीजिएगा ताकि मेरा हर वीडियो आपको प्राप्त हो जाए।
जब हम रिले को ऑन करते हैं तो ये रिले ऐसे ऊपर उठ जाती है, ऐसे दोस्तों जो ये आवाज़ आती है टक, ये वो आवाज़ होती है टक की। देखिए दोस्तों, इसका प्लंजर ऊपर लगता है जाकर इसकी बॉडी में, तो ये वो आवाज़ टक की होती है। लेकिन जब आप gas geyser बंद करते हैं, आपने gas geyser को ऑन किया हुआ है, तो ये ऊपर ही रहेगी, ये डैप ये नीचे नहीं आएगी।
अब हम रिले के नीचे गिरने की आवाज़ को सुनते हैं।
मैं माइक को थोड़ा इसके नज़दीक रखूंगा ताकि उस आवाज़ को आप आसानी से सुन सकें। देखिए दोस्तों, जैसे ही मैं गीज़र बंद करता हूं और वो आवाज़ आपको सुनाई पड़ती है, ढप की आवाज़, वो रिले गिरने की आवाज़ होती है।
तो दोस्तों, काफ़ी हद तक आप इस आवाज़ के बारे में क्लियर हो चुके होंगे कि आवाज़ रिले की उठने की कैसी होती है और नीचे गिरने की कैसी होती है। अगर फिर भी कुछ कमी रह गई तो आप इस रिले के ऊपर अगर हाथ रखेंगे तो आपको जो गिरने की आवाज़ है वो बिल्कुल और बिल्कुल साफ तरीके से आप उसे समझ पाएंगे। अगर फिर भी कमी रहती है तो अभी तक हमने इसे महसूस किया और सुना, अब हम इसे देखकर भी कैसे पता कर सकते हैं वो अभी मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो दोस्तों, अब आप देखकर इसके बारे में संपूर्णता से जान जाएंगे और मैं साथ-साथ इसकी फॉल्ट फाइंडिंग भी आपको बताता जाऊंगा, इसलिए वीडियो को देखते भी ध्यान से रहिएगा और सुनते भी ध्यान से रखिएगा जो दोस्त इस लाइन में नए हैं। अभी आप देखिए, मैं जब इस रिले को यानी गीज़र को ऑन कर रहा हूँ तो ये पूरी तरीके से ऊपर की तरफ उठ रही है। तो आपने देखा रिले ऊपर उठती है और कितनी आवाज़ करती है और कैसी आवाज़ करती है। अब ध्यान से देखिएगा और सुनते रहिएगा। अब देखिए, जब मैं गीज़र को ऑन करता हूं तो रिले की पूरी आवाज़ नहीं आती, जो टक की आवाज़ थी वो आपको अब नहीं सुनाई देगी। रिले हल्की सी ऊपर उठती है, यानी इसका प्लंजर ऊपर उठता है और साथ के साथ नीचे गिर जाता है। क्यों? क्योंकि दोस्तों इसके कई कारण हो सकते हैं। या तो आपके जैक में डस्ट हो सकती है, या इसको पावर पूरी नहीं मिल रही, किन कारणों से? या तो आपकी बैटरी डाउन हो सकती है, या आपके स्विच में स्पार्किंग हो सकती है, या आपका जो सेल वाला बॉक्स है वो लूज हो सकता है, यानी कि पावर इस रिले तक पूरी नहीं आ रही। शायद सर्किट बॉक्स में भी कोई प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन आपको ये तभी पता चलेगा जब आपको ये पता लगेगा कि रिले अभी ऊपर उठ चुकी या नीचे गिर चुकी। तो मैंने कोशिश की है कि ये सारी बातें मैं क्लियर कर पाऊँ और इस क्लिप में आप देख सकते हैं कि रिले हल्की सी ऊपर उठती है और साथ के साथ नीचे गिर जाती है। इस अवस्था में आपका gas geyser नहीं चलेगा, गैस आगे नहीं जाएगी, इसलिए इन सभी साउंड को ध्यान से सुनना चाहिए ताकि इसके बारे में आप क्लियर हो जाए। तो दोस्तों देखा आपने, और अब आप देखिए इसको जैसे ही पूरी पावर मिली तो ये अपना काम पूरे तरीके से करने लगी है, यानी कि प्लंजर पूरा पीछे की तरफ गया और उसने अपना कार्य सही प्रकार से किया। दोस्तों इसका और मैं आपको विस्तार से बताने जा रहा हूँ कि ये एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रिले होती है दोस्तों, और इसमें जब करंट जाता है तो ये जो इलेक्ट्रॉनिक फोर्स है ये इस प्लंजर को ऊपर की तरफ उठाती है। जैसे हम धनुष बाण को पीछे की तरफ खींचते हैं और जब तक ये प्लंजर पूरी तरह से पीछे नहीं जाएगा तो आपकी गैस आगे gas geyser में नहीं जाएगी। ये आपको हमेशा ध्यान में रखना चाहिए। अब अगर मान लीजिए आपकी रिले का प्लंजर बिल्कुल जाम हो गया है, उस अवस्था में ये ऊपर नहीं उठेगा, आप इसको कितने भी पावर देते रहिएगा। या फिर आपका प्लंजर बिल्कुल ऊपर जाकर स्टक हो गया है, यानी कि वो चिपक गया है, तो इसमें आपकी जो गैस की सप्लाई है वो कंटिन्यू आपके gas geyser में जाएगी, चाहे आप उसे चलाएं या ना चलाएं। इससे आपको नुकसान भी हो सकता है, इसलिए हम डबल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रिले वाला gas geyser खरीदने की समझदारी करते हैं। दूसरा, हमेशा रेगुलेटर को जब तक आप gas geyser का यूज़ नहीं कर रहे हमेशा बंद रखिए। ये एक काफ़ी सुरक्षा चक्कर है जो कभी भी ब्रेक नहीं हो सकता किसी भी परिस्थिति में। उसके बाद इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रिले की जब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पावर कमज़ोर हो जाती है, यानी कि उसकी जो कोयल की शक्ति है वो कम हो जाती है, तब भी ये रिले ख़राब हो जाती है। दोस्तों कोशिश की है कि इसको मैं आपको विस्तार से बता पाऊँ। वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा और वीडियो को शेयर अवश्य कीजिएगा। धन्यवाद।